नमस्कार साथियों, Suryanagari Unique Law Classes के यूट्यूब चैनल पर मैं डॉक्टर उर्मिला राठी आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। बात करें हम लोग लॉ की। आज का जो लेक्चर है वो सबके लिए है। आप चाहे जुडिशरी की प्रिपरेशन कर रहे हो चाहे नहीं कर रहे हो, आप कॉलेज के स्टूडेंट हो या आप वकालत कर रहे हो, सबके लिए काम आएगा। एक बहुत अच्छी चीज़, इवन तो ये जो चीज़ आज जो पढ़ेंगे वो उन लोगों के लिए भी है जिनके कोर्ट में केसेस चलते हैं, ताकि उनको उस चीज़ों का मीनिंग समझ में आए। आज हम बात करेंगे Decree और Order की। आपने कहीं जगह पे Decree और Order के बारे में सुना होगा। इसको बोलते हैं हिंदी में Decree, इसको बोलते हैं आदेश, ठीक है, और शुद्ध हिंदी में इसको बोलते हैं आज्ञप्ति। जहां पर भी ऑनलाइन एग्जाम होते हैं ना, तो वहां Decree को आज्ञप्ति लिखा हुआ है। तो कई बार कंफ्यूजन होता है कि आखिर ये है क्या चीज़, ये होती क्या है, क्योंकि Decree, डिग्री और Decree तीन वर्ड है हमारे पास। जो Decree है वो कोर्ट का जजमेंट है, जो डिग्री है वो कॉलेज से मिलती है, और जो Decree है गुजरात में लड़की बेटी के लिए कहा जाता है, है ना। तो ये आखिर Decree होती क्या है, आखिर ये Order होता क्या है? क्योंकि जब हम Order की बात करते हैं तो यहाँ पर भी Order है, टू का फोर्टीन कोर्ट Order देता है, ठीक है। Order की बात करते हैं तो CPC की जो स्केड्यूल वन है जिसमें फिफ्टी वन Order है वो भी Order है, और जो कोर्ट कहता है Order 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 सब चुप हो जाओ, वो भी Order है। तो कई बार बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आखिर ये Order कौन सा है। This is a command, ये एक कमांड है जिसमें कोर्ट आपको कोई काम करने के लिए या न करने के लिए कहता है, आप ऐसा करें, आप ऐसा ना करें। Like stop public nuisance, court ने Order दिया स्टॉप पब्लिक न्यूसेंस, आप पब्लिक न्यूसेंस नहीं करेंगे। कोर्ट ने Order किया पे कंपनसेशन, आप इनको कंपनसेशन दीजिए, है ना। तो यहाँ पे Order का मतलब एक कमांड है। जो हमारा CPC के Order है वन से फिफ्टी वन, वो हमें प्रोसीजर बताता है। वो जो हेडिंग्स हैं उन हेडिंग को डिनोट करने के लिए वहाँ पे Order वर्ड लिखा, क्योंकि आगे पार्ट्स आ गए, आगे सेक्शंस आ गए, तो पीछे वाले शेड्यूल, तो क्योंकि शेड्यूल ज़्यादा बड़ा उसका, तो उसको उन्होंने क्या नाम दे दिया, Order दे दिया। और कोर्ट में Order Order Order, silent, court में शांति बनाए रखे, उसके लिए वो Order दिया जाता है। ये जो Order की बात करती हूँ, ये वाला Order जो कोर्ट का कमांड है, ऐसा Order CrPC में भी है, पता आपको? जो हमारा CrPC है उसका जो सेक्शन नंबर हमारा थ्री फिफ्टी फोर है, वो थ्री फिफ्टी फोर बताता है, लास्ट सबसेक्शन, उसका लास्ट सबसेक्शन वो ये बताता है कि वहां पर भी Order है। Last subsection I think subsection number six, एक बार वेरीफाई कर लेते हैं, आप भी लिख लो।
तो 354 इसका मतलब judgement writing order writing civil में भी होता है और judgement writing order writing criminal में भी होता है, दोनों में होता है। तो ये है आपका बेटा 354 का सबसेक्शन 6, लास्ट ही है सबसेक्शन 6। तो आपने सुना होगा एक होती है जजमेंट राइटिंग, एक होती है ऑर्डर राइटिंग। तो जो जजमेंट राइटिंग है इन अ सिविल उसे Decree कहते हैं और, और ऑर्डर कहते हैं। जजमेंट से निकलता है Decree ऑर्डर। और क्रिमिनल में एक जजमेंट राइटिंग उसको जजमेंट कहते हैं और दूसरा ऑर्डर है। ऑर्डर की जो नेचर होती है सिविल नेचर होती है, इसलिए क्योंकि कंपनसेशन दीजिए, मेंटेनेंस दीजिए, स्टॉप कीजिए, ये सिविल नेचर होता है, वहां पे सजा नहीं होती उसमें। तो ये कहाँ कहाँ है CRPC में? जब सबसेक्शन 6 पढ़ेंगे तो वहां आप देखेंगे 125, 145, 147, ये सिविल नेचर के हैं, है ना, 116, ये सिविल नेचर की चीजें हैं। तो यहाँ पे आपको ऑर्डर पे होता है, तो ऑर्डर ऑलवेज सिविल नेचर। तो CRPC में भी ऑर्डर होते हैं, CPC में भी ऑर्डर होते हैं। बाकी CRPC में जो डिसीजन, एक वर्ड यूज किया मैंने डिसीजन, जो वर्ड आपने मैंने यूज किया डिसीजन देना, तो कोर्ट हम जो घर पे करते हैं उसको डिसीजन बोलते हैं, कोर्ट जो डिसीजन देता है उसको जजमेंट बोलते हैं। क्या कहा हमने आज डिसाइड किया मैं पढ़ाई करूंगी, ठीक है, मैंने आज डिसीजन लिया कि मैं तेरे घर कभी नहीं आऊंगी, तो हम जजमेंट थोड़ी देते हैं। पापा ने डिसीजन दिया कि तुम RJS की प्रिपरेशन के लिए जाओ, तो क्या कहेंगे पापा ने जजमेंट सुना है, नहीं। तो हम अपने घरों में जिस चीज को डिसाइड करते हैं that is called decision. Court जिस चीज को डिसाइड करते हैं वो भी डिसीजन है। तो कोर्ट के लैंग्वेज में उस डिसीजन को बोलते हैं जजमेंट। क्या बोलते हैं कोर्ट के लैंग्वेज में इसको बोलते हैं जजमेंट, ठीक है सा, है ना, निर्णय। चलिए हम जो करते हैं वो है डिसीजन। अब इस जजमेंट में क्या हुआ, हमारे पास सिविल और क्रिमिनल, सिविल, क्रिमिनल और रेवेन्यू और ट्राइब्यूनल्स, ये चार लोग होते हैं हमारे पास। सिविल जो जजमेंट है तो जजमेंट के आधार पर क्या तैयार कर लेता सिविल, या तो तैयार कर देता तुम्हारी Decree और या तैयार कर देता तुम्हारा ऑर्डर। तो सिविल में जो जजमेंट है उसके बिहाफ पर या तो Decree या ऑर्डर प्रिपेयर हो जाती है। ये बात लिखा हुआ है सेक्शन 2 के 9 में, ठीक है, 2 का 9 जजमेंट सिविल क्या बोलते हैं Decree और ऑर्डर के ग्राउंड्स पे हो जाता है। क्रिमिनल में जो जजमेंट होता है उसे जजमेंट ही कहते हैं। क्रिमिनल में जो जजमेंट आता है उसे जजमेंट कहते हैं। रेवेन्यू में जो जजमेंट आता है वो जजमेंट होता है, लेकिन उसकी नेचर सिविल नेचर होती है, तो इसलिए वो Decree जैसी मानी जाती है। ट्राइब्यूनल अधिकरण जो जज, जजमेंट देता है यानी जो डिसीजन करता है वो जजमेंट बोलता है अवार्ड। ट्राइब्यूनल जो डिसीजन करता है है तो जजमेंट, पर उसका नाम है अवार्ड। क्या नाम है उसका? अवार्ड। तो कई कहते हैं चीज एक है पर नाम अनेक है। क्या कहा? चीज एक है पर नाम अनेक है। जो डिसीजन हमारे जीवन में चलता है वो लॉ की लैंग्वेज में जजमेंट होता है। जजमेंट सिविल नेचर में Decree या ऑर्डर में कन्वर्ट हो जाता है। क्रिमिनल में जजमेंट जजमेंट रहता है, रेवेन्यू में जजमेंट जजमेंट रहता है, लेकिन उसकी नेचर सिविल की होती है इसलिए वो Decree जैसी डीम्ड होती है। और ट्राइब्यूनल जो जजमेंट एंड डिसीजन देता है वो उसको अवार्ड कहते हैं। है सब में डिसीजन, घर में जो डिसीजन डिसीजन है लॉ की लैंग्वेज वो चेंज हो जाता है, ठीक है। तो Decree ऑर्डर निकला कहां से? जजमेंट से। आइए चलते हैं Decree ऑर्डर के पास।
इसको यहीं रहने देते हैं। हाँ जी, अब आपके पास आता है what do you mean decree, two का टू Decree. इससे इजी चीज आपने कभी देखी नहीं होगी जो भी जुडिशरी की तैयारी करता है। RJS मेन 2021 का पहला क्वेश्चन यही था, what do you mean Decree. इससे इजी क्या क्वेश्चन आएगा बताओ, what do you mean Decree, easy है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपके ब्रैकेट में लिखा हुआ है, उसको तोड़ दो। जैसे आप उसको तोड़ोगे वो आपको याद हो जाएगी। उसको आप तोड़ के डिफाइन कर दो, डिवाइड कर दो। पहला Decree क्या है, पहला आपके क्या बन जाएगा, Decree क्या है, तो फर्स्ट आ जाएगा आपका Decree, what do you mean Decree. Second आ जाएगा टाइप ऑफ Decree, थर्ड आ जाएगा डीम्ड Decree. मीन Decree में क्या इंक्लूड है, Decree में क्या इंक्लूड है, और फोर्थ आ जाएगा Decree में क्या इंक्लूड नहीं है। तो क्या किया, इस डेफिनेशन को याद करने के लिए आपने Decree को फोर पार्ट में डिवाइड कर दिया। First, what do you mean decree? Decree means is a formal expression of court. क्या है ये? कोर्ट का एक फॉर्मल एक्सप्रेशन है जो पार्टीज के राइट को डिटरमाइन करती है। क्या करती है? पार्टीज के राइट को। कौन सा राइट? जो सूट में इश्यूज क्रिएट कर रहे हैं। It's mean, it's mean decree जो है कोर्ट का फॉर्मल एक्सप्रेशन है जो सूट में दिए गए डिस्प्यूट में पार्टीज के राइट को डिटरमाइन करती है। That is called decree, right. इसका मतलब Decree सिर्फ सूट में दी जाती है, न कि एप्लीकेशन में। क्योंकि सिविल में बेटा हम दो चीज पढ़ते हैं, सिविल में एक होता है सूट और एक होता है एप्लीकेशन। कहता है ना मैं सूट करने जा रहा हूँ, एक कहता मैं एप्लीकेशन लगाने जा रहा हूँ। सिविल में सो मोटो नहीं होता है, ठीक है। वहीं पे CRPC यानी क्रिमिनल में एफआईआर होती है या फिर कंप्लेंट होती है और या फिर कोर्ट सुओ मोटो है। तो क्रिमिनल में कोर्ट के पास तीन ऑप्शन होता है एक्शन लेने का, या तो एफआईआर या कंप्लेंट और या फिर सुओ मोटो। और सिविल में दो ऑप्शन होता है, सूट या फिर एप्लीकेशन। तो Decree ओनली सूट में दी जाती है, Decree ओनली, Decree ओनली सूट में दी जाती है, ठीक है। ये भी क्लियर हो गया आपका। तो क्लियर ही दिख रहा है कि Order और सूट का Order और Decree का पहला अंतर क्या है कि Decree सिर्फ सूट में दी जाती है, जबकि Order सूट एप्लीकेशन दोनों में दी जा सकती है। पहला अंतर ही आपके सामने आ गया। तो फर्स्ट हमने समझा what do you mean decree. Decree is a formal expression of court determined by, determined of rights of parties in suit. खत्म। फिर मैंने लिखा टाइप ऑफ Decree, तो कहता है Decree के प्रकार, ये प्रीलिमिनरी भी हो सकती है, ये फाइनल भी हो सकती है, ये पार्टली प्रीलिमिनरी हो सकती है, ये पार्टली फाइनल हो सकती है।
प्रीलिमिनरी हो सकती है, फाइनल हो सकती है, पार्टली प्रीलिमिनरी हो सकती है, पार्टली फाइनल हो सकती है, ये प्रारंभिक हो सकती है, ये अंतिम हो सकती है, भागतः प्रारंभिक हो सकती है, भागतः अंतिम हो सकती है। अब what do you mean preliminary decree, इसके बारे में कहाँ पढ़ते हैं? एक्सप्लेनेशन देखिएगा। एक्सप्लेनेशन में लिखा हुआ है प्रीलिमिनरी Decree क्या होती है। तो आया इसके पास एक्सप्लेनेशन, देखो इसी में नीचे लिखा हुआ एक्सप्लेनेशन। एक्सप्लेनेशन कहता है प्रीलिमिनरी Decree वह होती है जिसमें आगे और कार्रवाई की जानी बाकी है। प्रीलिमिनरी Decree वह होती है जिसमें आगे और प्रोसीडिंग ड्यू है। फाइनल Decree वह होती है जो मेरिट पर डिसाइड होती है, आगे अब कोई प्रोसीडिंग ड्यू नहीं है, ठीक है। और ये पार्टली प्रीलिमिनरी हो सकती है, ये पार्टली फाइनल हो सकती है। क्लियर? अब सवाल आता है प्रीलिमिनरी Decree कहाँ मिलती है पूरे के पूरे CPC में? दो जगह। ये हमारी प्रीलिमिनरी Decree दो जगह है, ऑर्डर नंबर 34 और ऑर्डर नंबर 20 में, बाकी सब फाइनल है। तो इन दो प्रोविजंस हैं हमारे पास जहाँ पे प्रीलिमिनरी Decree मिलती है। क्या होती है प्रीलिमिनरी Decree, बताती हूँ एक एग्जाम्पल। ये घर है, इसमें दो भाइयों के झगड़े चल रहे हैं। इस घर में कुछ दुकानें हैं जो रेंट पे गई हुई है, राइट। दोनों भाइयों के झगड़े में प्रीलिमिनरी Decree कि भाई जिसके पास पोजीशन है उसको रेंट लेने दीजिए, जब फाइनल डिसीजन आएगा तब देख लेंगे जजमेंट में कि किसके पास पोजीशन आता है। फिलहाल जिसके पास पोजीशन है उसको रेंट लेने दीजिए। तो कोर्ट कहेगा yes that is a preliminary decree, फिर फाइनल आएगा तब की तब देखेंगे। या दोनों में से किसी के पास भी पोजीशन नहीं है, एक कहता सर मेरा है, मेरे पास कागज है, दावा करता है, तो कोर्ट उसके फेवर में दे सकता है। दूसरा वाला चाहे तो ऑब्जेक्शन कर सकता है कि सर रुकिए, तो एक तो प्रीलिमिनरी Decree दे सकता है, दूसरा ऑब्जेक्शन कर सकता है सर रुकिए, ये पैसा ना इसको दीजिए ना मुझे, आप कोर्ट में सबमिट करवाइए, जब फाइनल डिसीजन जिसका आएगा उसका हो जाएगा, है ना। तो प्रीलिमिनरी Decree का क्या मतलब है, एक बार वो चीज मिल जाए, जब फाइनल डिसीजन आएगा तब की तब देखेंगे। अगर मान लीजिए आपको प्रीलिमिनरी Decree सही नहीं लग रही है तो आप उसकी अपील भी कर सकते हैं। आपको प्रीलिमिनरी Decree सही नहीं लग रही आप अपील में जा सकते हैं, वो कोई इशू नहीं है, क्योंकि प्रीलिमिनरी Decree की भी अपील होती है, फाइनल Decree की भी अपील, दोनों की सेपरेट अपील होती है। लेकिन अगर प्रीलिमिनरी Decree में आपने अपील नहीं की तो फाइनल Decree में फाइनल Decree की अपील कर सकते हैं, पर फाइनल Decree की अपील में प्रीलिमिनरी Decree का मुद्दा नहीं उठाया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। फिर आता है डीम्ड Decree, Decree जैसी, यानी Decree में क्या इंक्लूड है, दो बातें। ऑर्डर 7 रूल 11 के अंदर जो रिजेक्शन के ग्राउंड है उनमें से किसी के आधार पर भी अगर आपका सूट रिजेक्ट होता है, that is a call deemed decree. और सेकंड कहता है सेक्शन 144 के क्वेश्चन का डिटर्मिनेशन। क्या कहता है? सेक्शन 144 के क्वेश्चन को डिटरमाइन करना। ये दोनों ही हमारी डीम्ड Decree, Decree जैसी है। अब सवाल ये आता है कि Decree मिलने का क्या फायदा होता है? पता है, एक बार जब किसी मैटर में Decree आ जाती है तो फिर उस मैटर में रेस जुडिकेटा लग जाता है, दोबारा उसी मैटर पे सूट इंस्टीट्यूट नहीं होता है। इसलिए Decree की बहुत बड़ी महिमा है। आप एक बार Decree आ गई, अब वापस उसी मैटर पे सूट नहीं कर सकते, क्योंकि सेक्शन 11 रेस जुडिकेटा लग जाता है। क्या लग जाता है? सेक्शन 11 रेस जुडिकेटा लग जाता है। तो आप कहते हो Decree सही नहीं है तो, तो अपील में जाओ, अपील नहीं होती तो रिवीजन में जाओ या रिव्यू में जाओ, ये सब नहीं होता तो रिट लगा दो, पर सेम फ्रेश सूट इंस्टीट्यूट नहीं हो सकता, राइट। फिर भी उसका एक्सेप्शन है सात ग्यारह, सात ग्यारह डीम्ड Decree है, डीम्ड Decree होने के बावजूद भी Order नंबर सेवन रूल थर्टीन में इसके लिए एक ऑप्शन दिया हुआ है, जहां पर आप क्या कर सकते हैं, सात तेरह में न्यू फ्रेश सूट इंस्टीट्यूट कर सकते हैं, जबकि एक बार Decree आने पर न्यू फ्रेश सूट इंस्टीट्यूट नहीं होता। अपील, रिवीजन, रिव्यू, रिट, ये सारी रेमेडी अवेलेबल हैं, बट सात ग्यारह डीम Decree होने के बावजूद भी यदि उसके अंदर कोई ग्राउंड्स आपको वापस सही हो जाते हैं तो सात तेरह में आप न्यू फ्रेश सूट इंस्टीट्यूट कर सकते हैं। ठीक है, अब चलते हैं हम आगे। Decree में क्या इंक्लूड नहीं है, पहला और दूसरा डिसमिसल। आपके डिफॉल्ट की वजह से हमने कोई डिसमिस किया तो आप डिफॉल्ट को ठीक करके वापस कर सकते हैं उसको, तो क्या कहेंगे, डिफॉल्ट के कारण डिसमिस किया हुआ ऑर्डर इसमें नहीं आता है, डिफॉल्ट के कारण डिसमिस किया गया ऑर्डर इसमें नहीं आता है, और ना ही ऐसा कोई एडजुडिकेशन जिसकी अपील ऑर्डर की अपील की तरह होती है, यानी ऐसा कोई भी कोर्ट का निर्णय जिसकी नेचर ऑर्डर की जैसी है, जिसकी अपील ऑर्डर की अपील की जैसी होती है, वो हमारी Decree नहीं है। तो कितना सुंदर सा है ना Decree ऑर्डर, एडजुडिक अपील ऑर्डर की अपील की तरह होती है। ऐसे डिवाइड करके करोगे तीन में से तीन नंबर मिल जाएंगे और समझ में भी आ जाएगा। एक मैटर में कितनी Decree दे सकती है, कितनी भी, एक मैटर में कितनी भी Decree पास की जा सकती है। इसके पास मेरे पास एक केस है, वो लिख लो। एक केस है मेरे पास, एक ही मामले में एक से अधिक Decree पास कर सकते हैं। केस लिखो, Shankar Balwant versus Shankar Balwant versus Chandrakant, Shankar Balwant versus Chandrakant, 1995 supreme court, 1995 supreme court. ठीक है, चलिए तो, तो एक मैटर में एक से अधिक Decree पास की जा सकती है। तो Decree समझ में आ गई, कोर्ट का एडजुडिकेशन है जो सूट पर दिया जाता है, पार्टीज के राइट को डिटरमाइन होता है, इसमें क्या इंक्लूड होता है क्या इंक्लूड नहीं होते, ये कितने प्रकार की है, बस यही है। थ्री मार्क्स का क्वेश्चन आता है, अच्छे से आप लिख के आ सकते हो। तीन से अधिक आता है आपके पास, छः नंबर का आता है तो केस लॉज डालने पड़ेंगे। छः से अधिक आता है तो एसेंशियल एलिमेंट्स डालने पड़ते हैं कि सूट होना चाहिए, पार्टीज होनी चाहिए, फॉर्मल एक्सप्रेशन होगा कोर्ट का, कंक्लूसिव डिटरमाइन किया जाता है राइट्स को, ठीक है, ऐसे करके एसेंशियल एलिमेंट्स में इसको डिवाइड करना पड़ता है, पर केस लॉज आपको लिखने पड़ेंगे। अब चलिए ये ऑर्डर क्या है, वैसे तो मैंने आपको ऑर्डर बता ही दिया था अभी। अब चलते हैं टू का फोर्टीन, टू का फोर्टीन, Order Order Order, ये वो ऑर्डर नहीं है, ये तो कोर्ट का, ये भी कोर्ट का एडजुडिकेशन है। क्या का? ये भी कॉम्पिटेंट कोर्ट का एडजुडिकेशन है जो Decree नहीं है। It's mean Decree के अदर देन कोर्ट के द्वारा जो भी बातें कही जाती हैं वो ऑर्डर है। जैसे कोर्ट ने कहा ये घर उर्मिला राठी का हुआ, यानी कोर्ट ने मेरे राइट को डिटरमाइन किया, घर मुझे दे दिया, तो मेरे राइट को जो डिटरमाइन करके जो चीज मुझे दी गई वो मेरा क्या है, Decree है। पर कंपनसेशन दिया जाए, पब्लिक न्यूसेंस स्टॉप किया जाए, कंपनसेशन दिया जाए, पब्लिक न्यूसेंस स्टॉप किया जाए, या फिर परफॉर्मेंस करवाया जाए किसी चीज का, तो ये क्या है, ये हमारा ऑर्डर है। Order मीन्स कमांड। तो क्या लिखा है ऑर्डर की डेफिनेशन देखो, बड़ा खतरनाक डेफिनेशन है ऑर्डर की। सिविल न्यायालय के किसी विनिश्चय की प्रारूपिक अभिव्यक्ति विपरीत है जो Decree नहीं है, that is a formal expression of civil court, that is not a decree. तो Decree के अदर देन, राइट के डिटर्मिनेशन के अदर देन जितनी भी अदर थिंग्स है जो सिविल नेचर की और जो आपको ग्रांट की जाती है या आपको कही जाती है, आपको दी जाती है, एंजॉयमेंट के लिए जो भी राइट दिया जाता है, वो सब ऑर्डर है, वो सब ऑर्डर है। जैसे कि आपको example return of plaint order है, जबकि देखो ये ना अपना सात order seven rule ten return of plaint order है, जबकि सात ग्यारह रिजेक्शन ऑफ प्लेंट Decree है। ठीक है, तो ऐसे अपने को याद रखना। ऑर्डर को समझने का एक ही तरीका है कि आखिर ऑर्डर होते कौन कौन से हैं, आखिर ऑर्डर होते कौन कौन से हैं। तो देखिए सेक्शन नंबर 95 50,000 तक का कंपनसेशन लग सकता है। Section number 91 stop public nuisance हो सकता है। तो देखो कमांड दिया, कंपनसेशन दीजिए, स्टॉप पब्लिक न्यूसेंस। और कौन कौन से ऑर्डर होते हैं, तो उसके लिए एक ही तरीका है और वो है order number 43 rule number 1 पढ़िएगा। जैसे आप ऑर्डर 3 रूल 1 पढ़ेंगे, उसमें जो लिस्ट पढ़ेंगे वहीं से आपको क्लियर हो जाएगा, अच्छा इन्हें ऑर्डर कहते हैं, किसी काम को रोकना, करना, एटसेट्रा। अब वैसे तो देखा जाए हमारे कानून में ऑर्डर को कहीं डिफाइन नहीं किया गया और एक मैटर में कितने भी ऑर्डर दे सकते हैं, पर आपके एक नॉलेज के लिए मैं बताती हूँ कि हम पूरे कानून में तीन तरह के ऑर्डर पढ़ते हैं। सिर्फ नॉलेज के लिए बताती हूँ, हम तीन तरह के ऑर्डर पढ़ते हैं। First is a final order, final order जो कि हम पढ़ते हैं टू के फोर्टीन, कोर्ट का एडजुडिकेशन है, that is a final order. ठीक है, फिर आप अपील कीजिए, पसंद नहीं आए तो आप ऑर्डर को अपील कीजिए। एक हम पढ़ते हैं इंट्रीम ऑर्डर, सुना होगा इंट्रीम ऑर्डर कभी नाम? इंट्रीम ऑर्डर इसको बोलते हैं अंतरिम आदेश।
जैसे मेंटेनेंस का केस चल रहा है तो कोर्ट एक बार इंट्रीम मेंटेनेंस देती है, तो वो इंट्रीम मेंटेनेंस क्या है, एक इंट्रीम ऑर्डर है ताकि सूट को आगे सर्वाइव कर सके। तो सूट को आगे सर्वाइव करने के लिए जो ऑर्डर दिया जाता है that is a interim order. ये इंट्रीम ऑर्डर हमें कई जगह देखने को मिलता है, आप स्पेशली हिंदू लॉ के अंदर आप देख सकते हैं आपको इंट्रीम ऑर्डर मिलता है, है ना। या फिर कहीं पर आ, आपके पास ऑलरेडी पोजीशन है तो वहाँ तो आपको ना Decree मिल जाएगी। तो मेन आपकी मेंटेनेंस के केसेस में इंट्रीम ऑर्डर देखने को मिलता है। और एक होता है इंटरलोकेटरी ऑर्डर, इंटरलोकेटरी ऑर्डर जैसे हम बोलते हैं अंतर्वर्ती आदेश, क्या बोलते हैं इसको, अंतर्वर्ती आदेश, जो हम पढ़ते हैं order number 39, rule number 6 to 10, rule number <coughs> 6 to 10। तो यहाँ पे हम लोग पढ़ते हैं इंटरलोकेटरी ऑर्डर, पेरिशेबल थिंग्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, आगे प्रोसीडिंग ड्यू है और पेरिशेबल थिंग्स है, क्षयशील वस्तु है, उनको प्रोटेक्ट करना हो तो इंटरलोकेटरी ऑर्डर पास किया जाता है। तो ये फाइनल ऑर्डर है इंट्रीम मेंटेनेंस के लिए या आगे हमें सूट को सर्वाइव करने के लिए जो ऑर्डर पास करते हैं that is interim order. और पेरिशेबल थिंग्स को प्रोटेक्ट करने के लिए जो ऑर्डर दिया जाता है, क्षयशील वस्तुओं को बचाने के लिए जो ऑर्डर दिए जाते हैं वो है अंतर्वर्ती आदेश। ठीक है, तो ऐसा देखा जाए तो हमारे पास ऑर्डर भी तीन हो गए। तो यह है Decree ऑर्डर सबसे इजी होता है, जो Decree नहीं वो ऑर्डर, इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं। ठीक वैसे CRPC जो हमारे वारंट केसेस नहीं है वो हमारे समन है, तो समन केसेस कौन, जो वारंट नहीं है, और वारंट को उन्होंने डिटेल बताया। ठीक Decree ऑर्डर में Decree को डिटेल बताया, जो Decree नहीं वो हमारी ऑर्डर है। अब चलते हैं इन दोनों में अंतर क्या है, what is the difference between both. एक तो बातों बातों में आपको पता चली गया, ये है हमारी Decree, ये है हमारा ऑर्डर। टू का टू यही लिखना है, आप तो लिखते हो Decree वह है जो टू के टू में दी गई है, ऑर्डर वह है जो टू के फोर्टीन, ऐसा नहीं लिखना जुडिशरी में, मार्क्स कट जाते हैं। ठीक है, फिर आता है आपके पास तो Decree टू के टू में है और ऑर्डर जो हमारे फोर्टीन में है। Decree सूट में दिया जाता है, किसमें, सूट में, जबकि ऑर्डर सूट और एप्लीकेशन दोनों में दिया जा सकता है। तो ये आया आपका मेन अंतर कि Decree यानी आपको राइट मिलता है, जहाँ राइट का डिटरमाइन होता दैट इज अ Decree, बाकी ऑर्डर। अब आपको पता है आपको हिंदू लॉ के अंदर सेक्शन नाइन है ना, उसकी भी Decree मिलती है, क्योंकि उसमें कोर्ट कहता है कॉन्जुगल राइट्स के लिए। तलाक है ना वो भी Decree है, क्योंकि तलाक एक राइट क्रिएट करती है, डाइवोर्सी का राइट मिलता है आपको, आपको अपनी शादीशुदा जिंदगी से मुक्ति का अधिकार मिलता है। ठीक है, कॉन्जुगल राइट्स फिर से रहने का अधिकार दिया जाता है। तो कहते हैं सेक्शन नाइन की Decree मेरे पास है, सेक्शन टेन की Decree है, सेक्शन तेरह की Decree है, जहां राइट है वो Decree है। ठीक है, इसका मतलब पेटिशन में भी Decree मिलती है, क्योंकि हिंदू लॉ में पेटिशन लगती है। ठीक है, क्योंकि ऐसा देखा जाए तो पेटिशन, पेटिशन तो क्या है, एप्लीकेशन इंक्लूड पेटिशन, तो पेटिशन एप्लीकेशन का है, लेकिन उसका एक्सेप्शन है, ध्यान रखना। लिमिटेशन एक कहता है कि पेटिशन एप्लीकेशन में पेटिशन इंक्लूड है, जबकि हिंदू लॉ में जब भी मिलता Order नहीं मिलता Decree, तो लिख दो वो एक्सेप्शन है, वो CPC का एक्सेप्शन है, वहां पेटिशन में भी Decree मिलती है। फिर आता है आपके पास नंबर टू। नंबर टू कहता है आपके पास Decree के लिए, Decree एक सूट में एक ही दी जाती है, जनरल रूल कहता है, लेकिन Order 34 और Order 20 के अकॉर्डिंग एक से अधिक दे सकते हैं। तो लिखो जनरल रूल कहता है कि एक मैटर में एक ही Decree पास की जाती है अदर देन Order 20 और 34। Single matter single decree other than 34, 34 and 20, ठीक है, 34 और 20। जबकि क्या कहता है, एक मैटर में सेवरल Order पास किए जा सकते हैं। स्टॉप ये, stop this, stop that, grant public nuisance, नहीं सॉरी क्या बोलते हैं, कंपनसेशन, तो कितने भी दे सकते हैं ना, कितने भी दिए जा सकते हैं। फिर नंबर तीन लिखो, Decree टू टाइप की देते हैं, preliminary decree, final decree. Type, type of decree, इसमें टाइप है, जबकि Order में ऐसा कोई टाइप नहीं है, तो कहेंगे Decree में टू टाइप की होती है, प्रीलिमिनरी Decree, फाइनल Decree, जबकि Order में ऐसे कोई टाइप नहीं है, ठीक है। फिर नंबर फोर, अपील। सभी डिक्रियों की अपील होती है बट सभी Order की अपील नहीं होती है। सभी डिक्रीज की अपील होती है बट सभी Order की अपील नहीं होती, सिर्फ उन्हीं Order की अपील होती है जो सेक्शन 104 और Order नंबर 43 रूल 1 में दिया गया है, ठीक है। उसके बाद आता है अपने पास Decree की सेकंड अपील हो सकती है बट Order के सेकंड अपील नहीं होती। अगला आता है अपने पास Decree की सेकंड अपील हो सकती है, ऑर्डर्स की सेकंड अपील नहीं होती है। Decree की सेकंड अपील हो सकती है, Order की सेकंड अपील नहीं होती है, ठीक है। तो मोटे मोटे Decree के इतने अपने पास डिफरेंसेस हैं। हाँ, एक और लिखो लास्ट सिक्स, Decree पक्षकार के राइट को कंक्लूसिव डिटरमाइन करती है। सिक्स में लिखो, Decree पार्टीज के राइट को कंक्लूसिवली डिटरमाइन करती है। Decree पक्षकारों के अधिकारों का निश्चायक रूप से, निश्चायक रूप से डिसीजन देती है, जबकि Order कंक्लूसिवली डिटरमाइन कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता है। जबकि Order कंक्लूसिवली डिटरमाइन कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता है, और नहीं भी कर सकता है। तो ये मोटे मोटे आपके अंतर आते हैं। अब सुनिए मेरी बात, जजमेंट बहुत सारे पेजेस में हो जाता है। उस ये तो हो गया खत्म, एक नई बात बताती हूँ। जजमेंट इतना बड़ा, इतना बड़ा, इतना कितने पेजेस में हो सकता है, उस जजमेंट का Execution नहीं होता, Execution Decree का होता है। तो उस जजमेंट के बिहाफ पर एक Decree तैयार, एक पन्ना तैयार करते हैं, उसको Decree बोलते हैं, वो एक पेज में होता है। ठीक वैसे ही आप एलएलबी करते हो, First semester, second, third, fourth, fifth, six, दस सेमेस्टर की दस मार्कशीट है, फिर उस कंपेल करके एक आती है एक मार्कशीट, एक डिग्री है। तीन साल एलएलबी किया, तीन साल के अलग अलग मार्कशीट है, ओवरऑल मिला के मुझे एक डिग्री मिलती है, मिलती है ना। ठीक उसे जजमेंट कई सारे पेजेस में हो सकता है, उसके बिहाफ पर एक पन्ना तैयार होता है, उसको डिग्री बोलते हैं, Decree बोलते हैं, उसका Execution कराया जाता है, उसमें जो चीज़ लिखते हैं कोर्ट वो आपको दिला दिया जाता है। Decree ka Execution आपको ट्वेल्व ईयर्स के अंदर अंदर कराना पड़ता है। कितने टाइम के अंदर कराना पड़ता है Decree ka Execution? Decree का निष्पादन। आज आपके फेवर में कोई Decree आ गई तो अगले बारह बारह साल के अंदर, अगले ट्वेल्व ईयर्स के अंदर अंदर आप कभी भी उसको एग्जीक्यूट करा सकते हो। इसका एक ड्यूरेशन होता है कि Decree ka Execution आपको ट्वेल्व ईयर्स के अंदर अंदर कराना पड़ता है। और Decree से रिलेटेड आप क्वेश्चन सॉल्व कीजिएगा, कोई भी नई चीज़ मिले आप इसमें ऐड कीजिएगा। बहुत सुंदर है, बहुत सारे कंफ्यूजन रहते हैं कॉलेज स्टूडेंट के, होती क्या है, बहुत ईजी है, इसमें कुछ ऐसी हवा वाली बात नहीं है, ठीक है। और भी कोई प्रोविजन आपको मिले ऐड कर देना, या कहीं पर भी अगर लगता है कि मेरे प्रोविजन में कहीं इधर उधर है तो उसको आप एक बार ठीक कर लेना, क्योंकि जितना मुझे नॉलेज था उतना मैंने दिया। मैं ये नहीं कहती कि मैं परिपूर्ण हूँ, मैं एब्सोल्यूट हूँ, नहीं, बट जितना मेरे पास नॉलेज था और जितना हो देखा मैंने अब तक पढ़ा है, उससे ये कंक्लूजन निकलता है, ठीक है। चलिए आज की बात, आज के लिए धन्यवाद। साथ ही साथ Suryanagari unique law classes classes भी चलाती है। राजस्थान जोधपुर में कोचिंग है, आप जोधपुर आके भी ज्वाइन कर सकते हैं और आप घर बैठ के जूम पर ऑनलाइन क्लासेस भी हमसे ले सकते हो। दोनों कोर्सेज हमारे पास अवेलेबल है। कोर्सेज क्या हैं, फीस क्या है, ड्यूरेशन कितना है, बैच कितने टाइम का चलता है, फाउंडेशन बैच चलते हैं, वो हमें कॉल मैसेज कर सकते हैं। रिकॉर्डिंग क्लासेस हमारे पास अवेलेबल नहीं है, रिकॉर्डिंग लेक्चर हमारे पास अभी कोई अवेलेबल नहीं है। हमारी लाइव क्लास चलती है, क्लासरूम जैसी क्लास, क्लासरूम चलता है, तो आपको जब भी इसकी क्वारी चाहिए तो आप कॉल मैसेज कर सकते हैं। आज के लिए धन्यवाद।